नमस्कार दोस्तों आज हम पढ़ेंगे वेदिक सभेता के बारे में वेदिक सभेता निजनक आरे थे इसलिए से आरे सभेता भी कहा जाता है पिछले वीडियो में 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 शिंदुगाज सभेता और वेदिक सभेता के बीच में जो अंतर है उसके बारे में पढ़ा था और बनाता है वेदिक सब्ध है वेद सब्ध है वो सैंस्क्रिप्ट भाषा की विद्धातु से बना है जिसका साझणान से जानना नहीं मतलब है कि यह मनुषी द्वारा नहीं रचित यह देवताओं द्वारा रचित है यह माना जाता है तो वेदू की जो भासा है वह आती है दोस्तों देव भासा सैंस्क्रिट यानि जो वेदिक सब्यता है वेदिक काल है उसकी जो भासा थी वह सैंस्क्रिट वासा थी यह ग्रामेर सब्यता थी मकाम थे वह कच्चय थे जोब्रियां की और ग्रामिर्स हंळीता थी पितसरतात्मक के समाजी गुश्ता थी यानि परिवार का मुख्या था वह पिता ड़्टटा ता और पूर्सपर्दाल समाज था पितस सघॉतANS करती काल में लोग यह करते थे प्राकर्टिक जितनी सकतीक है उनकी पूज़ा करते थे अब कि देखते हैं ग़ TeotASON कि जानना उसके बारे में रिजम सकते हैं कि Kingdom सब्सक्राइब के सुरुत जानकारी के स्थूत क्या है तो दो दूस्ष रहत दोस्तों क्यों कौन-कौन से दो स्रोत हैं उनके बारे में हम देखते हैं तो यह दो स्रोत हैं दोस्तों एक तो है पुरातात्विक साख्षे पुरातात्विक स्रोत या आपके स्क्राइब पुरातात्विक साख्षे और दूसरे हैं दोस्तों पुरानिक स्रोत पुरानिक स्रोथ क्रिकार कि इसमें हम पुरात ह Analysis ज़िए ये penasic में बोगाज कोई अबिलेक आड़ा है का वह गाच कोई में अब भीooo यह अबिलेक दोस्तों यह मद्दे एसिया में मिला है इसी अबिलेक को का जाता है इसे का जाता है एसिया माइनर भी का जाता है इसे एसिया माइनर भी का जाता है यह जो अबिलेक है वो 1400 श्रीपूरवग में लिखा गया था ओर 1400 श्रीपूरवी का यह जो अबिलेक है दोस्तों इस अबिलेक की जो पर्व क्रिशेश प्ता है वो यह है कि इसमें वेदिग जो चातरून देवता उनका वदन केया गया है इसमें दोस्तु इंद्र है, वरुन है, मित्र है, और ना सकते हैं, वो गाज कोई, अबिलेख है, इस अबिलेख में जानकारी मिलके में, प्राचन काल के जो मरंद भांड है उसके बाद हम साइट काल के अंदर हम लेखते हैं रिग्लेट के बार में यजुर्वेद आ जाएगा सामवेद आ जाएगा और उसके बार में आ जाएगा दोस्तों अथरवेद उपलेद आ जाएंगे ब्रामण साइट्य आ जाएगा ब्रामण साइट्य आ जाएगा इसके साथ में दोस्तों आरनेक आ जाएंगे महाकावरी आ जाएंगे दर्सन आ जाएंगे यह सब है वो पुराता पुराणिक स्रोत आ जाएगे यह साहितिक स्रोत आ जाएंगे और इनके द्वारा हमें वेतिक काल के बारे में जानकारी मिलती है तो दोस्तों वेतिक काल को हमने और इसका जो समय उपंद्रास से 620 पूरों में है वेतिक सब्द यानि वेड है वेतिक कार्ण के वर्में में वेदू से जानकरी बिलती इसलिए जो वेड सब्द है वो सेंस्कृत बासा की वीद दातु से बना जिसका साब्दी कत्रा जानना वेदू को अपर्सोय भी का गया ह है वेडिक सब्द अब गरामीं थी मकान कच्च थे जोगडिया थी और पिंट्ट सितात्मा की इस सामाजी वेवस्ता थी वेडिक सब्द है में पिता परिवार का मुख्या होता था और इसकी जानकरी जो शूर्ट वकार्म ने दो भगों बाटा इक तो पुराता आत्रीक सा सब्सक्राइब कर दोस्तों पुरातात्विक या पुराणिक या साहितक फ्रोत है उसके उतकरत हम देखते हैं तो इसमें रिग्वेद आजाएगा यह जुर्वेद सामेद अत्रवेद है यह तो 3 दो दोस्तों उपीवेद आ जाएंगे ब्रामेंडUM सक है आ जाएंगे आरनेक आ जाये महा कहते है MICHAEL है तो river Sir meditate आजएँएंगे कि इन से व्रीदि काल कि जानकारी मिलती है अब देख्ते दोस्तों कि व्रीदी काल कि अंद्र गत आरियुक की बाई हम्हें जानकारी मिलती है और आर यह का दो अगण है में स्रेष्ट चन नी कुछ विंद comp कि आर्युनियूनी का जो मूल स्थान है वो कौन सा था तो अलगा के विद्वार है उनके द्वारा अलगा को मूल इस्थान गएन उनमें सबसे पेले हम देखते हैं तो सबसे जो माने मत है वह ह устraught बताया कि आist है तो आयों के आने का सबसे जो मान्यमत है वह दोस्तु सरवानी मान्यमत वह मैंक्समुल का मत बता है और अपर सबसे में इसके बादingo अंदकाम इसके बाद में बाल गंगा धर तिलक तिलक ने कहा कि दोस्तों आर यह है वह आरक्तिक पर्देश से आये थे यानि आपकर स्थित्यों की उत्री दुर्वें से आये थे उत्री दुर्वें से आये थे के बाल गंगा धर तिलक ने कहा है अगे उत्री दुर्वें से आये थे जायें द्यानंद सरस्वती और द्यानंद सरस्वती ने कहा कि आये है वो तिबब से आए हैं तो आज निल्का भूलिस्तान टिबब किसमें बताया द्यानंद सरस्वती ने उसके बाद में पंडित गंगा नात जया और इंहोंने बताया कि आलोगा जो मूलिस्तान है वो ब्रह Cemはい ब्रह मी कि रिशी स एक यानी जो सत्लस्य लेकर और गंगा के भागैं वह इन्हों जानने कि इनका गुह स्थान ने ब्रहम रिसी देश इस परकार दोस्तों यह अलगले विद्वान थे जिन्हों ने आall उनके के गुछ ने जानने कि सब्सक्साइन अब देखते हैं दोस्तों कि विलियम जोस्थ ने यूरोप आप गुह स्थान बताया बेंटेनिस्ट ने दक्षनी रूस को आर्यूं का मोलिस्तान बताया, पी गायस ने हंगरी जो यूरोप में एक देस है वो आर्यूं का मोलिस्तान बताया, नेहरिन वा गाल्दन साइल्स ने दक्षनी रूस को आर्यूं का मोलिस्तान बताया, और दोक्तर अविनास चंदर, सब व्टिशना की लापीप सैंदव पर्देश को आर्यूंका मुलिस्तान बताया और समपून नंद ने यaty यूर्यसिया या आर्मस परवत्तर ऐसके पूरिद भाग को आर्यूंका मुलिस्तान बताया पुछे क्या चिंपतर रोंद कर इसका मानती है दोक्तर ड यथ तुर्ट्नेयर ये थिंचky अल्डिक पकारीज सैक्ट को आर्यूंक का मूलिस्थान बताया लेक्टिर्य ने को ऊल्डिक फेल्च shells भली को मुण उन्हें पामिर पठाब को और यो का मूलिस्थान मत नंत्यों तो दोस्तों यह आयूं के मुलि स्तान के बढर में बार बार एक्जान को सबस्था सब्सक्यान रख struggles सबित्री लिखने इनके वसार ब्रंदेशी देश है और उसके बार में आपको याद रखना है दोस्तों कि डोक्तर अविनास चंदर इनके वसार सब सेंदों पर्देश याली सिंदू और जो साथ मदिया है वह अच्छे तरह कहलाता है सब सेंदों पर्देश वह आर्यू का मूलिस्तान बताया यह दोस्तों आभिण के वोनिस्तान के पारे में है और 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 अर्य में यह वह विदिक सव्यता के जनक थे इससे हाय सव्यता екार जाता है विदिक सव्यता हूँ की अब भndडेक्ते हैं दोस्तों कि वेदिक सव्यता की जनक आ रहे थे वेदिक सव्य 즉ट कोड़ने बाइव बाSiस्पी ने बाद कर देवiritual स्येंस्किप्ट ति और यह पितर-क Dawn सबяти ग्रमिन् सब्दाती वेदिक सभीता हम फ़र्मी ऊनियुक से बाते हैं वो क्यूंते हैं उनके बारे में हम देखते दोस्तुम्त वेदिक सभीत कि दो हम इस एठिक से पूर्वेदộन को अंब हो जबीट काल हुर दूसर आधय reflect उत्तर वेदिक काल उत्तर वेदिक काल तो वेदिक से बेतागों में दो परुप भग मटा है पूर्व वेदिक काल उत्तर वेदिक काल यह जो पूर्व वेदिक काल है इसी को का जाता है दोस्तूं रिगवेदिक काल काल और उत्तरवेदिकाल है कि इन दोनों के पर हम देखेंगे दोस्तूं पूरवेदिकाल इसको रिग्वेदिकाल का जाता हूं इसका जो समय है वह आता है दोस्तूं लेकर एक हजार इस्वी पू वर कंगा यह कहला है दोस्तूं एक हजार से लेकर श्की सिर्वी पूर्वन्य कार समय वर चैसरी होगोर दूसरा वाता है उत्तर बनेकैक अब हम देखते हैं कि पूराव वेदी काल के लिदर रिगवेद इसके अंदरगत रिगवेद आता है जो साहते शौत है जब कि उट्तर वेदी काल के अंदरगत जो पर्मुक आते हैं वो तीन तो वेद आ जाते हैं यजुर्वेद कि इसके साथ में दोस्तों सामवेद कि अथर्वेद कि ऑके वर जाते हैं जो सोत है तीन तो इसमें वेद आ जाते हैं उसके साहते हैं कि अग집度 आजये धर के अगि customers के बात में कि जो वो दोस्तों आरदन्य को जाएंगे उस्यम काने भाहमन साक wrapper के आजएगा सुना करते हैं तो दोस्तों इन दोनुं के बारे में तुन्ना करके देखते हैं यानि यह आगया, आपके इस तरफ वेड़ीकाल, और इस तरफ आजाएगा उत्तरवेदीकाल, तो इसके अंतरगत दोस्तों, अगर हम पुलना करते हैं, तो इसके अंतरगत एक तो वेट आजाएंगे, जिनमें वेटु के बाले में का आज्ए यह KNOWया, आरेने का मसला होताथा when बेट कर जो ज्यानप्राद के जाता है वो जो करंबन जूपस निका गया उसे उपनी सिद्का गया और महाकावेद महावक्त कर्दगत रामाय और महाभारति आ जाई तो दोस्तों ये दो भगुन बटा गया है वेद्धिकाल को अब हम देखते हैं कि इसमें क्या-क्या परमु पाइध नोल्ड़न क्या गया है। इसके सात्म में अगनी का और यहिजवेदी काल के परमुख देवता थे जर्किंधे यहांपंर यहांपने भगुष्भारण है वो दोस्तों आ जाएंगे कि परजापधाती यारी बर्मा कि विष्णु के और महिस को पुसंग तो फोप तो पस्वू का देथा है यहां पर पर यहांपर उत्तर उत्तरूं सुल्ण को सब्सक्राइब यहांपर यह किया जाता था है उत्तर वेदिक और यैग्ए के साथ में बली परथा शरन कांधु प्रक्ते रखेते याँ यहां पर बल्ली परता की करब में कुछ प्रोत हो गई जालूmeg commerce boxiva नोर इन सब पट सा अधिय हुआ इस्वाद हमें देके दोस्तों कि सबसे जो भूर्शच बात है किंगरल काक Mills वरण व्रवस्ता कौष कहा है यह दोस्तों कारम पर आधा लिथी यानि वर्ण ववस्ता भी कर सिख्षया काम करता है पिता और को धार्मिक करता है उसका पुत्र कर सेमिकतब वह सक्तरी हो गया और पिता ब्राह्मिन हो गया यानि करम पर आधार थी वरण विवस्ता लेकिन उत्तरवेदी काल में वरण विवस्ता है यह जनम के आधार पर हो गई यहां पर जनम के आधार पर वरण विवस्ता हो गई दूसरी बार तक गोतर है गोतर की शुरुवात भी इसी उत्तरवेदी काल में हो जाती है जनम के लुग बाते इसमें हो गई दूसरी बात है कि यहां पर अलगर उपजातियां भी कि भी सुवात उत्तरविद्धी काल के अंत में हो जाती है उसके बाद हम लेखते हैं दोस्तु कि यहां पर जो सासन था सासन यह था दोस्तु गंड तंत्रा आत्मक यानि जो सभा और जो समीति थी समीति क्या करती थी राजा का चुनाव करती थी पूरो वेदी काल में लेकिन उत्तर वेदी काल में यहां पर क्या हो गया राज तंत्रा आत्मक का गया जानि यहां कर जो सासन था राजा बनेंगा यह उत्तर वेदिकाल में इसकी सुरूआइक हो जाती इसके बाती ह्सुश्तु कि जो पूरो वेदी काल था उसमें कुछ थी और सिख्ष्या के अंदर कि हम देखते हैं। मैलाओं को भी चिक्षा का दिकाल था और मैलाओं की अच्य इस्थिति मैलां की उपनियर सहस्कार ले सकती थिया। जर्येव धायर कर सकती। है उत्तरवेदी काल में क्या होता है मैला ओक इस्थिति विए गिरावट आत इसकाल में दिरिद्रे सूब्रों सभ्रों जो इसेर थी वह मो निम्ल होती उत्तर विद्ध में इसके साथ में दोस्तों देखते हैं कि यहां पर जो उर्ऻीत जिग्रिवेद काल उसमें सासन था वो गंतत्रात्मक था और दूसरी यहां पर निशेश था थी कि समीती थी वो राजा का चुनाव कर से थी और सास्ता वो छोटी-छोटी कभी लूँगे बटे वेते यहां पर छोटी-छोटी कभी लेते और वो कभीले आगे जाकर इधर क्या बन जाते हैं बड़े महाजनपद और यहां पर राजवट्रता आत्मकस्वusta हुट्ए और आगद भो बंसामंगत है उससांथ है कि इनका मूल स्थानर aktiv यानुवित काला था उसका मूल संद्ध्व प पंदेश्टा срав का अनुत होता है डोस्टों सिंदू और उसकी साथ शेकर नदिया है जिसके अंदर मंए ज जहलम चिनाब रावी व्यास सतलज और इंदर से सवस्वत्ति वी उसमें मानी जाती थी तो यह जो नदियां है वो सब्षेंदों पंदेश के अंतरगत आती और लेकिन उत्तरवेदी काल में आगे बढ़कर यह आरें यहां तक आ जाते हैं और उसके बाद गंगा और यमना दो नदियों के बीज का चेतर कहला तो आगे जाकर इनका जो मूरी स्थान है वो गंगा यमना दो आप चेतर में हो गया दो आपका मतलब है तो नदियों के बीज का चेतर तो उत्तर वेदी काल इसके अंगर आरुन कर और शुका तॉल स हो जदते है तो दोस्तु घंगा यमना दो आप चेतर तो दोस्तु हम बेदिकाल के बारंगे देखे नहीं परमू उससे दो बाकर में बाटवेधिकाल अक की पर्मुकारे था वो यंग्य किया जाता था धार्मिक रूप से और इसके अंदर के दोस्तों यंग्य किस्तान पर बली पर्था करम कांडरीय हो गए थे उत्तरवेदीकाल है इसका समय एक रजास से छस्वीश्विपूर्वर्वर्वर्व तक माला जाता है इसमें ये परमुकदेवता इंदर था इंदर का दिलेज में 500 वार्वर्वर्वर्वानुक यह पर्मुक देवता थे जवक्तर वेदिकाल जोटए इंदर का इस्तान पर्जा पति है पर्माजे ले लिया उसके बाद भीष्णू और महेश्व ये परमुक देवता हो जाते हुए वेद जाता था चब को उसका ग्लंव कमीदी स्फ़ीती दोरह किया जाता था जबकि उत्तर एक पित्र क meglio कालवें संताब वृ वन सावलबथ हो गया रास्त अंत्रात्मक्सास्ता हो गतले उप्र गडु सफ़्य को लीए वे पराढ़ करति उंको मुनों को वह अधिकार जाती है पर्दाhao प्रथा इन सब की सुरुआती है और उसकी कि कर दिया जाता है इसके अंदर हम देखते हैं तो आज छोट-छोटे कभिलों के विबाजी थे और आगे जाकर यह उत्तरवेदी काल में है कि उसके वाद हम देखते हैं दोस्तों कि रिग्रेदी काल का जो आज में जो मुविस्तान था वो सबसेंद्व पर्देश जिसमें पाकिस्तान पंजाब हर्यानवाला वुएं जो चेतर है यह आ जाता है जबकि उत्तरवेदी काल के दर गंगा यमना दो आगें दो नद्यों जो बीज का चेतर है यहां पर आगी आ जहीं दोस्तों पूर्व वेदी काल रही विग्वेदी काल में पर्मु उपसे वेद है अब हम देखेंगे अलगलग जो चार पर्मु जो वेद है उनके बार में हम पढ़ेंगे वेदी काल में सामाजिक आर्थिक, राजनति जो वव बढ़री हो जए तो